नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में हम द हिंदू में पब्लिश एक संपादकीय और दो आलेखों पर चर्चा करेंगे। जिस संपादकीय पर हम चर्चा करेंगे उसका शीर्षक है शेकल्स एंड टाइज, और जिन दो आलेखों पर हम चर्चा करेंगे उसमें से एक आलेख का शीर्षक है in agri reforms go back to the drawing board, और दूसरा आलेख जिस पर हम चर्चा करने वाले हैं उसका शीर्षक है putting food at the centre of India's nutrition agenda. तो चलिए एक एक कर हम संपादकीय और इन दो आलेखों पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले संपादकीय पर। संपादकीय जैसा कि हम पहले देख चुके हैं, इसका शीर्षक है शेकल्स एंड टाइज, और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय अंतर्राष्ट्रीय संबंध के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस संपादकीय का आधार है भारत ब्रिटेन संबंध। अब हम यह देखते हैं कि आखिर यह चर्चा में क्यों है। तो ब्रिटिश विदेश मंत्री डोमिनिक रॉब ने हाल ही में भारत की यात्रा की और यात्रा के दौरान ब्रिटेन के विदेश मंत्री ने भारत के प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री के साथ मुलाकात की। ब्रिटेन के विदेश मंत्री की इस यात्रा का उद्देश्य था कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के मुख्य अतिथि के रूप में निमंत्रण को स्वीकार करने की औपचारिकता को पूरा करना, और दूसरा भारत के प्रधानमंत्री को अगले वर्ष आयोजित जी सेवन और कॉप 26 जो कि ग्लासगो में होने वाला है में शामिल होने के लिए आमंत्रित करना। ब्रिटिश विदेश मंत्री की हाल ही की यह जो भारत यात्रा हुई है, तो इस यात्रा के आखिर क्या परिणाम निकले हैं, जरा देखिए कि यह परिणाम क्या है। एक, कि द्विपक्षीय संबंध को मजबूत करने के लिए 10 वर्षों का एक महत्वाकांक्षी रोड मैप तैयार करने पर दोनों देशों की सहमति बनी है। दूसरा, हिंद प्रशांत क्षेत्र में सामरिक सहयोग पर भी दोनों देशों ने अपनी सहमति जताई है। तीसरा, पांच क्षेत्रों कारोबार एवं समृद्धि, रक्षा एवं सुरक्षा, जलवायु परिवर्तन, जनसंपर्क, स्वास्थ्य सेवा, इस पर भी दोनों देशों के द्वारा चर्चा की गई। उसके बाद दोनों पक्षों के द्वारा अफगानिस्तान, हिंद प्रशांत, पश्चिम एशिया से जुड़े घटनाक्रमों पर भी चर्चा की गई। अब हम बात करते हैं भारत ब्रिटेन के संबंधों की। तो अगर ऐतिहासिक रूप से निकटता की हम बात करें तो अमेरिका और फ्रांस की तुलना में ब्रिटेन ऐतिहासिक रूप से भारत से ज्यादा निकट है, परंतु ब्रिटेन के साथ संबंधों में अगर स्तर की बात हम करें तो फिर यूएस एवं फ्रांस की तुलना में ब्रिटेन के साथ संबंधों में उतनी गहराई नहीं है, जबकि भारत एवं ब्रिटेन के लोगों के बीच संपर्क ज्यादा है।
ब्रिटिश व्यवस्था में भारतीय डायस्पोरा या बिखराव का महत्वपूर्ण स्थान है। और तीसरा, लंदन और दिल्ली के मध्य महत्वपूर्ण वाणिज्यिक संबंध है। परंतु पिछले पांच वर्षों में भारत और ब्रिटेन के द्विपक्षीय संबंधों में एक ठहराव सा दिखता है, जिसका कारण ब्रेक्जिट प्लान है, जिस प्लान के अंतर्गत ब्रिटेन यूरोपियन यूनियन से बाहर निकल रहा है। इसी पांच वर्ष की अवधि में कम महत्वपूर्ण मुद्दों जैसे कि वीजा से संबंधित मुद्दे, भगोड़े भारतीय उद्योगपतियों से संबंधित मुद्दों पर ही चर्चा हुई। भारत और ब्रिटेन के बीच संबंधों में जो गर्मजोशी की कमी है, शायद उसका कारण ब्रिटेन को लेकर भारत की कुछ चिंताएं हैं। एक चिंता तो यह है कि ब्रिटेन का कश्मीर के प्रश्न पर सक्रिय कूटनीतिक रुख अपनाना, और जिसका कारण राजनीतिक विश्लेषक यह मानते हैं कि यूनाइटेड किंगडम में यूनाइटेड किंगडम की राजनीतिक पार्टी के द्वारा पाकिस्तानी डायस्पोरा को खुश करने के लिए वहां के लोगों के द्वारा या वहां के राजनीतिज्ञों के द्वारा कश्मीर के प्रश्न पर सक्रियता दिखाई जाती है। दूसरा कि ब्रिटेन की जमीन पर पाकिस्तान के द्वारा धार्मिक उग्रवाद, आतंकवाद और भारत विरोधी समूह को जो मदद दी जाती है उसे लेकर ब्रिटेन का आंख मूंद लेना। तीसरा कारण कि दिल्ली यह मानता है कि अफगानिस्तान में ब्रिटेन का कार्य पाकिस्तान को मदद पहुंचाना ज्यादा रहा, जबकि वहां पर क्षेत्रीय शांति को स्थापित करना कम रहा। वहीं अगर अनुच्छेद 370 की हम बात करें तो विदेश मंत्रालय ने अनुच्छेद 370 में संशोधन के विरोध में लंदन में भारतीय हाई कमीशन के सामने किए गए प्रदर्शन पर तीव्र प्रतिक्रिया दी थी। और वर्तमान में जो किसान प्रदर्शन हो रहा है, तो इस कृषक विरोध पर ब्रिटेन ने जब अपनी चिंता दिखाई तो भारत ने इसे घरेलू या आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप बताया। परंतु भारत के समक्ष अब एक प्रश्न आया। प्रश्न यह है कि जब पाकिस्तान के मुद्दे को अलग रखकर भारत अमेरिका और खाड़ी देशों के साथ अपने संबंध को मजबूत कर सकता है, तो फिर ब्रिटेन के साथ क्यों नहीं? अब हम यह बात करते हैं कि ब्रिटेन का क्या महत्व है भारत के संदर्भ में। तो सबसे पहली बात तो यह कि ब्रिटेन विश्व की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था है। दूसरी बात कि लंदन एक महत्वपूर्ण वित्तीय केंद्र है और ब्रिटेन की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बायोटेक्नोलॉजी, वैज्ञानिक एवं शैक्षिक स्रोत और वैश्विक स्तर पर प्रभावी कूटनीतिक प्रयास, खासकर हिंद प्रशांत महासागर में ब्रिटेन की मजबूत स्थिति है। और 2004 में जो इंडो यूके स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप थी, तो इस पार्टनरशिप को भारत कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में बदलना चाहता है।
इस कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में सैन्य सहयोग, हिंद प्रशांत रणनीति सहयोग, आतंकवाद विरोधी सहयोग और जलवायु परिवर्तन जैसे महत्वपूर्ण मुद्दे शामिल हैं। इतना ही नहीं, अगले वर्ष कोरोना टीकाकरण में भारत को ब्रिटेन की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि सीरम इंस्टीट्यूट ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका के कोरोना वैक्सीन का उत्पादन और वितरण करेगी। अब ब्रिटेन को क्या आवश्यकता है कि वह भारत से अपनी नजदीकी बढ़ाए, तो जरा उसके कारण देखिए। एक तो ब्रिटेन यूरोपियन यूनियन से बाहर हो रहा है, तो अब मुक्त व्यापार के अन्य साझेदारों से ब्रिटेन को समझौता करना पड़ रहा है, जिसमें हाल ही में ब्रिटेन ने अमेरिका, जापान और वियतनाम के साथ मुक्त व्यापार समझौता किया, जो 1 जनवरी से प्रभावी होने जा रहा है। तो ब्रिटेन के इस नए वैदेशिक और आर्थिक नीति के अंतर्गत भारत ब्रिटेन का एक नैसर्गिक मित्र है, क्योंकि भारत और ब्रिटेन के पारंपरिक संबंध रहे हैं। और अगर यह सब सही रहता है तो फिर बोरिस जॉनसन की यात्रा भारत और ब्रिटेन के पारस्परिक असंतुष्टि और बर्ताव, जो कि औपनिवेशिक या कॉलोनियल एरा की देन है, तो फिर उसमें बदलाव दिखेगा और नया द्विपक्षीय संबंध समानता और पारस्परिक लाभ पर आधारित होगा। अब इस संपादकीय से संबंधित यह रहा प्रश्न। प्रश्न है कि भारत ब्रिटेन संबंध के निहितार्थ बताएं। 200 शब्दों में आप इस प्रश्न को लिखने का प्रयास कीजिएगा। अब हम बढ़ते हैं अपने पहले आलेख की ओर। आलेख जिसका शीर्षक है in agri reforms go back to the drawing board. इस आलेख को हम जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय कृषि एवं संबंधित मुद्दा के साथ जोड़कर देख सकते हैं। चलिए देखते हैं आर्टिकल को विस्तार के साथ। इस आर्टिकल का आधार है नया कृषि कानून। देखिए, नए कृषि कानून को लेकर सरकार क्या कह रही है? सरकार यह कह रही है कि इसका उद्देश्य है कृषकों की आय में वृद्धि। वहीं कृषक इस नए कृषि कानून को स्वीकार नहीं कर रहे हैं और इस नए कृषि कानून को वापस लेने के लिए जबरदस्त प्रदर्शन कर रहे हैं, ताकि सरकार पर इस नए कृषि कानून को वापस लेने का दबाव बने। और इसी नए कृषक कानून पर जो विरोध प्रदर्शन हो रहा है उसे लेकर सर्वोच्च न्यायालय का यह कहना है कि प्रदर्शन करना लोकतांत्रिक स्वरूप के अंतर्गत सही है और यह जो वर्तमान गतिरोध चल रहा है उसको दूर करने के लिए सरकार और कृषकों को आपस में बातचीत करनी चाहिए। तो कुल मिलाकर नए सिरे से कृषक सुधारों के उद्देश्यों और प्रक्रिया पर बातचीत करने की आवश्यकता है। और वह इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि जो अर्थशास्त्री यह कह रहे हैं कि उत्पादकता में वृद्धि के लिए मानव की जगह तकनीक का प्रयोग करना चाहिए, तो ठीक यही सिद्धांत कृषि क्षेत्र पर भी लागू होता है। मतलब कि कृषि क्षेत्र में उत्पादकता में वृद्धि के लिए तकनीक के प्रयोग को बढ़ावा दिया जाए।
इससे यह होगा कि कृषि क्षेत्र में कम लोग कार्य करेंगे, कृषि क्षेत्र में कम लोग कार्य करेंगे तो फिर कृषि क्षेत्र से जुड़े लोगों की आय में वृद्धि होगी। तो सवाल तो यह है कि कृषि क्षेत्र से जो लोग बाहर होंगे फिर उनको कहां रोजगार मिलेगा, क्योंकि भारतीय उद्योग का आकार इतना बड़ा नहीं है। इसीलिए अब बात हो रही है उत्पादकता के अलोकप्रिय पहलू पर। अर्थशास्त्री क्या शिकायत करते हैं कि भारत में कृषि उत्पादकता की वृद्धि के लिए आवश्यक मशीनीकरण हेतु जो कृषि जोत है वह क्या है, छोटी है। और इसका समाधान क्या है? तो समाधान यहां पर यह है कि भारत में कृषि उत्पादकता की वृद्धि के लिए कृषि जोत के आकार में वृद्धि कर दी जाए। अब हमें यह पता है कि कृषि मशीनीकरण के अंतर्गत उच्च गुणवत्ता युक्त कार्य की आवश्यकता पड़ती है। साथ ही साथ कृषि मशीनीकरण जब होता है तो फिर इसमें मोनोक्रॉपिंग पर ज्यादा जोर दिया जाता है। मोनोक्रॉपिंग का अर्थ है कि साल दर साल एक ही फसल का उत्पादन, और कृषि मशीनीकरण से बड़े स्तर पर कृषि क्षेत्र का स्पेशलाइजेशन होता है। लेकिन इसके दुष्परिणाम भी सामने आते हैं। वह किस रूप में? पहला, पारिस्थितिकीय असंतुलन के रूप में। दूसरा, पेड़ पौधों की विविधता वह कम होती चली जाती है, क्योंकि एक ही प्रकार की फसल के उत्पादन पर जोर दिया जाता है। और जब पेड़ पौधों की विविधता कम होती चली जाती है तो फिर पेस्ट को या कीड़े को फैलने में आसानी होती है। साथ ही साथ मिट्टी की गुणवत्ता में कमी आती है और जल स्रोत में भी गिरावट आती है। फिर इस परिणाम का समाधान क्या है? समाधान है रासायनिक कृषि आगतों का प्रयोग, जैसे कीटनाशकों का प्रयोग और उर्वरकों का प्रयोग। और कीटनाशकों और उर्वरकों के प्रयोग को अगर बढ़ावा मिलता है तो फिर यह कृषकों की लागत में भी बढ़ोतरी करता है। और यही कारण है कि कृषि मशीनीकरण और कृषि में आधुनिकीकरण के कारण पंजाब में कृषि उत्पादकता में वृद्धि हुई, परंतु पंजाब में भूमिगत जल स्तर में कमी आई, साथ ही साथ मिट्टी की गुणवत्ता भी कम हुई। अब जरा हम एक उदाहरण लेते हैं। Political scientist James C Scott का एक डॉक्यूमेंट है जो जर्मनी के वैज्ञानिक वनीकरण पर आधारित है। इसमें यह बात कही गई है कि एक ही प्रकार के पेड़ जो वाणिज्यिक रूप से उपयोगी थे कि खेती पर जर्मनी में जोर दिया गया और उसकी खेती के लिए दूसरे पेड़ पौधों को उस क्षेत्र से साफ कर दिया गया। इसका नुकसान यह हुआ कि उस क्षेत्र में पारिस्थितिकीय असंतुलन हुआ, फिर पेड़ों को कीटों से नुकसान पहुंचा और तीसरा कि पेड़ों की गुणवत्ता में भी गिरावट आई। तो एक महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि अगर प्रकृति के साथ सामंजस्य स्थापित नहीं किया गया तो प्रकृति खुद सामंजस्य स्थापित करने के लिए मनुष्य को मजबूर कर देती है। इसीलिए 21वीं सदी की चुनौती पर्यावरणीय ह्रास और बढ़ती सामाजिक आर्थिक असमानता को दूर करना है।
और इस चुनौती का समाधान है सातत्य अर्थव्यवस्था की नीति को अपनाना। इसमें मशीनीकरण के स्थान पर श्रम बल को प्रमुखता दी जाती है और इसका दीर्घकालिक लाभ भी प्राप्त होता है, जो प्राप्त होता है पारिस्थितिकी और संतुलन की स्थिति को संतुलित करने के रूप में, और दूसरा आर्थिक पिरामिड के आधे निचले स्तर के लोगों के लिए रोजगार सृजन करने के रूप में, और दूसरा उनकी आय में वृद्धि करने के रूप में। अब हम बात करते हैं बाजार पहुंच की। हमें यह पता है कि नए कृषि कानून का उद्देश्य है कि कृषि उत्पाद की बाजार पहुंच में विस्तार हो ताकि कृषकों की आय में वृद्धि हो। परंतु कृषकों को डर है किस बात का कि बाजार में अगर कृषि उत्पादों की पहुंच बढ़ती है तो इससे कृषि उत्पाद की पूर्ति ज्यादा हो जाएगी कृषि उत्पाद की मांग की तुलना में, तो फिर वहां कृषि उत्पाद का मूल्य कृषक तय नहीं करेंगे। कौन तय करेंगे? कॉरपोरेट तय करेंगे, क्योंकि कृषकों के पास भंडारण की उचित व्यवस्था नहीं है, बाजार तक पहुंचने के साधनों की कमी है, जबकि बड़े व्यापारियों के पास गोदाम की उपलब्धता है, कोल्ड स्टोरेज की उपलब्धता है और सबसे बड़ी बात उनके पास पर्याप्त पूंजी उपलब्ध है। तो फिर इस स्थिति में क्या किया जाए? उपाय से पूर्व हम एक उदाहरण पर चर्चा करते हैं कि टेक्सास के छोटे कपास कृषकों ने एक कार्य किया कि जब अमेरिका में कृषि का वाणिज्यीकरण किया गया तो फिर टेक्सास के इन छोटे कपास कृषकों ने सामूहिक रूप से कार्य करना प्रारंभ किया। सामूहिक रूप से कार्य करने के अंतर्गत उन्होंने कृषि आगतों की व्यवस्था सहित कृषि उत्पाद को बाजार में पहुंचाने तक साथ-साथ कार्य किया। इसका क्या लाभ हुआ? इसका लाभ हुआ कि उनके कृषि व्यापार में उनको लाभ की प्राप्ति हुई और दूसरा राजनीतिक रूप से भी उनकी स्थिति काफी मजबूत हुई। इसका अर्थ यहां पर यह है कि हम बात कर रहे हैं किसकी? हम बात कर रहे हैं सहकारी समिति की, क्योंकि टेक्सास के कृषकों को जो लाभ हुआ वह सहकारी समिति की मजबूती के कारण हुआ। अगर कृषि क्षेत्र में कॉरपोरेट क्षेत्र को प्रवेश देना है तो कॉरपोरेट क्षेत्र के प्रवेश से पूर्व छोटे कृषकों को मजबूत करने और मोल भाव लायक बनाने के लिए सहकारी समिति के स्तर पर कार्य किया जाना आवश्यक है। और भारत में मजबूत सहकारी समिति का उदाहरण है डेयरी उत्पाद। भारतीय डेयरी उत्पाद की प्रति व्यक्ति उत्पादकता न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के डेयरी उत्पादकों से कम है, परंतु भारतीय सहकारी डेयरी क्षेत्र छोटे डेयरी उत्पादकों को उचित लाभ देती है। साथ ही यह एक मजबूत राजनीतिक दबाव समूह भी है और इसने भारत सरकार को आर सी से दूरी बनाने के लिए भी बाध्य किया, उसी आरसीईपी से जिसमें न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया भी है। अब हम बात करते हैं 1990 के दशक के सुधार की, जो कि 1991 की नई आर्थिक नीति से संबंधित है। वर्तमान में जो कृषकों का विरोध हो रहा है वह लोकतंत्र, सलाह और आर्थिक सुधार की प्रक्रिया पर वार्ता करने को बाध्य करता है। वर्तमान में अर्थशास्त्री यह बात कर रहे हैं कि आर्थिक सुधार के लिए दृढ़ शक्ति होनी चाहिए या दृढ़ इच्छा शक्ति होनी चाहिए, ठीक वैसे ही जैसे कि 1991 की नई आर्थिक सुधार के समय में हुआ था। क्योंकि जब 1991 में नई आर्थिक नीति को लाया गया तब उस समय बॉम्बे समूह के द्वारा उसका विरोध किया गया था। परंतु यह बात ध्यान रहे कि 1991 के जो सुधार हुए थे उसमें तुरंत लाभ की प्राप्ति सभी भारतीयों को हुई थी, चाहे उसमें अमीर हो या गरीब हो, और लोगों की पहुंच विश्व के गुणवत्तायुक्त उत्पाद तक सुनिश्चित हुई थी। और 1991 के जिस सुधार का विरोध कुछ उद्योगपतियों के द्वारा किया जा रहा था उसका कारण उनके उत्पाद को मिल रही नई प्रतिस्पर्धा थी। तो 1990 के दशक के सुधार की तुलना नए कृषक कानून से नहीं कर सकते। इसलिए नहीं कर सकते हैं क्योंकि 1990 के दशक में जो सुधार हुए थे उसका जो विरोध करने वाले लोग थे वह महज कुछ उद्योगपति थे, जबकि कृषि सुधार कानून का जो विरोध किया जा रहा है उसमें बड़ी संख्या में लोग या कृषक शामिल हैं। तो भारतीय नीति निर्माताओं को अपने कानून और अपने नीति निर्माण के तरीके में परिवर्तन करना चाहिए। यह सही है कि नीति निर्माताओं को नए कानून और नई नीति के लिए विशेषज्ञों की सलाह भी लेनी चाहिए, परंतु नीति निर्माण के प्रारंभिक चरण में आम लोगों की जरूर सुननी चाहिए। इसके अलावा नीति निर्माण की पूरी प्रक्रिया में आम लोगों के द्वारा जो सुझाव दिए गए हैं उस पर हमेशा से ध्यान रखनी चाहिए। और भारतीय कृषि में जो निम्न आय की समस्या मौजूद है उसका समाधान विशेषज्ञ नहीं कर सकते, क्योंकि नई नीति निर्माण में किसानों को शामिल ही नहीं किया गया। यही कारण है कि जब भी भारत में कोई नया कानून और नई नीति बनती है और उसे जब सार्वजनिक किया जाता है तो उसका विरोध होता है। कारण उसका यह है कि जिसके लिए कानून बनाया जाता है उसी के सुझाव को उसके अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता। और वर्तमान कृषक विरोध नीति निर्माताओं के लिए एक संदेश है। संदेश यह है कि जब भी सरकार जिस भी वर्ग या समूह के लिए नीति का निर्माण कर रही हो तो फिर उस वर्ग या समूह को उस नीति निर्माण की प्रक्रिया में शामिल करें। और लोक कल्याण संबंधी नीति की समावेशी प्रक्रिया ही सरकार और नागरिकों के बीच विश्वास में बढ़ोतरी कर सकती है। अब इस आलेख से संबंधित यह प्रश्न कि क्या आप मानते हैं कि सरकार को नए कृषक कानून पर समीक्षा करनी चाहिए? अपने मत कारण सहित स्पष्ट करें। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे आलेख की ओर।
दूसरा आलेख जिसका शीर्षक है putting food at the centre of India's nutrition agenda, और यह आलेख जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय गरीबी, भूख एवं स्वास्थ्य से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। इस आर्टिकल का आधार है बाल कुपोषण की माप। बाल कुपोषण की माप के दो तरीके हैं। एक एंथ्रोपोमेट्रिक, इसमें मानव शरीर की माप और अनुपात के आधार पर कुपोषण की माप की जाती है, जिसमें स्टंटिंग, वेस्टिंग, अंडरवेट को शामिल किया जाता है। और दूसरा तरीका है डाइट बेस्ड, मतलब न्यूनतम आहार पर्याप्तता के आधार पर कुपोषण की माप। इसमें 6 से 23 महीने के बीच के बच्चों के लिए यह पूछा जाता है कि बच्चे न्यूनतम पर्याप्त भोजन ग्रहण करते हैं या नहीं। इसमें अंडे, मांस, फल, सब्जी सहित 7 आहार समूह के आधार पर पोषण स्तर की माप की जाती है। तो आलेख में इस बात पर जोर दिया गया है कि कुपोषण की माप के लिए जहां एंथ्रोपोमेट्रिक आधार पर ज्यादा बल दिया जाता है, वहीं न्यूनतम आहार पर्याप्तता इस पर ज्यादा बल नहीं दिया जाता है। तो जरूरत इस बात की है कि कुपोषण की माप के लिए इन दोनों आधारों का प्रयोग किया जाए, क्योंकि अगर आहार आधारित कुपोषण स्तर पर हम कुपोषण की माप करें तो फिर हम यह पाते हैं कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 में न्यूनतम पर्याप्त आहार प्राप्त नहीं करने वाले बच्चों का प्रतिशत कितना है? लगभग 84% है, जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 4 की तुलना में 2% ही कम है। इसका अर्थ है कि 10 में से 8 बच्चों को पर्याप्त पोषण युक्त भोजन नहीं मिल रहा है। वहीं इसी नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 में 22 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में से 5 राज्यों के बच्चों में न्यूनतम आहार पर्याप्तता में कमी आई है, जबकि जम्मू कश्मीर में सर्वाधिक गिरावट देखी गई है। जम्मू कश्मीर के बच्चों में से 76.5% बच्चों में न्यूनतम आहार पर्याप्तता की कमी थी, जो कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 में बढ़कर कितनी हुई है? 86.4%। तो कुल मिलाकर सभी राज्यों में न्यूनतम पर्याप्त आहार को प्राप्त नहीं करने वाले बच्चों का प्रतिशत 75% से अधिक है। अब हम बात करते हैं एनीमिया की स्थिति की। तो सबसे पहले बच्चों की स्थिति देखते हैं। तो 22 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में एनीमिक बच्चों की संख्या में 8% की वृद्धि हुई है, जबकि वयस्क पुरुषों की तुलना में रक्ताल्पता के मामले में या एनीमिया के मामले में महिलाओं को ज्यादा जोखिम है।
तो यहां पर यह बात कही जा रही है कि कुपोषण की माप के लिए दोनों मापकों, मतलब एंथ्रोपोमेट्रिक और डाइट रिलेटेड, इन दोनों को स्वीकार किया जाना चाहिए। उसका क्या कारण है वह देखिए कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 4 पर आधारित एक अध्ययन के अनुसार 36.3% बच्चे जो आहार आधारित कुपोषित थे उनमें एंथ्रोपोमेट्रिक माप सही पाए गए, मतलब उनमें स्टंटिंग, वेस्टिंग या अंडरवेट के लक्षण नहीं दिखे, जबकि 44% बच्चे दोनों आधारों पर कुपोषित थे और केवल 10% बच्चे एंथ्रोपोमेट्रिक आधार पर ही कुपोषित थे। इसलिए बाल पोषण से संबंधित नीति निर्माण में दोनों आधारों को जगह मिलनी चाहिए और केवल एंथ्रोपोमेट्रिक को अगर आधार बनाया जाता है फिर बच्चों की बड़ी संख्या पोषण कार्यक्रम का लाभ नहीं ले पाएगी। इसलिए यह आवश्यक है कि भारत में बच्चों और वयस्कों के आहार लेने और पोषण स्तर पर आधारित एक राष्ट्रीय सर्वे तैयार हो और इसके लिए नेशनल न्यूट्रिशन मॉनिटरिंग ब्यूरो और नेशनल सैंपल सर्वे, जो व्यापक स्तर पर खाद्यान्नों पर घरेलू उपभोग और व्यय से संबंधित डेटा का संग्रह करते हैं, के द्वारा इस प्रकार के राष्ट्रीय सर्वे पर विचार करना चाहिए। संक्षेप में हम यहां पर यह बात कह सकते हैं कि निम्न सामाजिक आर्थिक जनसंख्या के भाग के लिए गुणवत्ता युक्त खाद्य सामग्रियों की व्यवस्था की जाए। दूसरे रूप में गुणवत्ता युक्त खाद्य सामग्रियों तक इनकी पहुंच की व्यवस्था की जाए ताकि भारत सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 2 जो शून्य भूख की बात करता है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 3 जो कि अच्छे स्वास्थ्य की बात करता है को उचित समय पर प्राप्त कर सकेगा। अब इस आर्टिकल से संबंधित यह सवाल सवाल है कि आहार आधारित कुपोषण की माप पोषण से संबंधित एक व्यापक तस्वीर प्रस्तुत करता है, कैसे? इस प्रकार हमने आज के संपादकीय से संबंधित इस वीडियो में एक संपादकीय और दो आलेखों पर चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.